नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 29 जून के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे HPU में जो है वो पीजी की प्रवेश परीक्षाएँ खत्म हो गई है। अब छात्रों को UG के परीक्षा परिणाम का इंतजार, तो जो पीजी का एंट्रेंस एग्जाम हो रहे हैं उसके रिगार्डिंग अपडेट है, और इसी के साथ जो HPU के UG के रिजल्ट्स हैं उनके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट यहाँ पे है हमारे पास, तो उसके बारे में जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ प्रदेश में जो है वो आईटीआई में एडमिशनें शुरू हो गई हैं और सतारा आईटीआई में इस सेशन से जो है वो छः नए कोर्स शुरू होंगे, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU ने जो है वो यहाँ पे कुछ एक परीक्षाओं का जो शेड्यूल है वो जारी करा है। तो HPU की परीक्षाएं जो है वो अगस्त में आयोजित होंगी, तो इसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ HPU ने जो है वो कुछ एक एंट्रेंस एग्जाम के जो रिजल्ट हैं वो जारी करे हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर में UG और पीजी के लिए जो काउंसलिंग शेड्यूल है वो यहाँ पे जारी हो गया है और काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ पे कौन सी डेट से काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने जो है वो यहाँ पे पीजी एडमिशन्स के लिए एक नोटिफिकेशन जारी करा है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। साथ में ही जो है वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के जो बीएड के एग्ज़ाम होने हैं उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। साथ में ही जो है वो कल से कॉलेजों में एडमिशनों के लिए ऑनलाइन पोर्टल जो है वो ओपन हो जाएंगे, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ पच्चीस ने पास की फीटर की परीक्षा, तो यहाँ पे फीटर की जो परीक्षा हुई थी उसका परिणाम जो है वो जारी हो गया है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ यहाँ पे कुछ एक अपडेट जो है वो Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से संबंधित रहने वाले हैं। तो यहाँ पे टेंथ और प्लस टू की जो परीक्षाएं होनी है अब एनुअली होंगी, इसके रिगार्डिंग जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने जारी कर दिया है। इसी के साथ एचपी बोर्ड की जो स्टेट ओपन स्कूल के एग्ज़ाम हैं, जो अभी यहाँ पे एग्ज़ाम होने हैं री अपेयर के, उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट आया हुआ है, तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर की बात करें तो टेक्निकल यूनिवर्सिटी में पाँच जुलाई से शुरू होगी काउंसलिंग प्रक्रिया। दस व ग्यारह जुलाई को बी फार्मेसी डायरेक्ट एंट्री की पहले राउंड की काउंसलिंग। तो हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर ने न्यू सेशन के लिए जो यूजी और पीजी में प्रवेश के लिए काउंसलिंग होनी है उसका शेड्यूल जो है वो जारी किया है। टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने बी फार्मेसी व बी टेक डायरेक्ट एंट्री सहित अन्य यूजी व पीजी विषयों की काउंसलिंग को लेकर तैयारियां शुरू कर दी हैं। काउंसलिंग शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो है वो बी फार्मेसी डायरेक्ट एंट्री की काउंसलिंग प्रक्रिया पाँच जुलाई से शुरू होगी। पाँच जुलाई को यहाँ पे बैकवर्ड एरिया डिफेंस और खेल कोटे के तहत काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच की जाएगी। दस व ग्यारह जुलाई को बी फार्मेसी डायरेक्ट एंट्री की पहले राउंड की काउंसलिंग होगी। B tech direct entry JEE mains के आधार पर जो है वो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग यहाँ पे बारह व तेरह जुलाई को आयोजित की जाएगी। जबकि यहाँ पे H P C E T के आधार पर बी टेक डायरेक्ट एंट्री की काउंसलिंग चौदह व पंद्रह जुलाई को आयोजित की जाएगी। इसी के साथ है B C A, B B A, B H M C T, B S C, इसी के साथ एच एम सी टी की काउंसलिंग सात जुलाई को होगी। M B A, M B A tourism, M tech व एम सी ए के फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग जो है वो यहाँ पे तेईस जुलाई को आयोजित की जाएगी। इसी के साथ पीजी डिप्लोमा योगा में प्रवेश के लिए काउंसलिंग का आयोजन बाईस जुलाई को किया जाएगा। वहीं पे बी आर्क के लिए पहले राउंड की काउंसलिंग जो है वो पच्चीस जुलाई को आयोजित की जाएगी और ये काउंसलिंग जो है वो राजीव गांधी इंजीनियरिंग कॉलेज नगरोटा बगवा में आयोजित की जाएगी। इसी के साथ बी फार्मेसी लेटर एंट्री की काउंसलिंग यहाँ पे छब्बीस जुलाई को आयोजित होगी। बी टेक लेटर एंट्री की काउंसलिंग इकतीस जुलाई को आयोजित जो है वो की जाएगी। और यहाँ पे जो काउंसलिंग प्रक्रिया है वो सुबह दस बजे शुरू हो जाएगी, जिसके लिए अभ्यर्थियों को बताए स्थान पे आना होगा और वहाँ पे जो उनके डॉक्यूमेंट है उनकी वेरिफिकेशन जो है वो यहाँ पे की जाएगी। और ये जो भी आपका शेड्यूल है आप लोग जो है वो हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर की वेबसाइट पे जाके भी जो है वो चेक कर सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh school education board Dharamshala से संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे Himachal Pradesh school education board Dharamshala आप टेंथ और प्लस टू की एनुअल परीक्षाएँ जो है वो करवाएगा। पहले ये परीक्षाएँ जो है वो टर्म सिस्टम के अकॉर्डिंग होती थी, लेकिन अब जो है वो एनुअली ये परीक्षाएँ होंगी और इसके रिगार्डिंग जो है वो यहाँ पे नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड अब टेंथ और प्लस टू की परीक्षाएँ साल में एक बार ही लेगा। सूबे के स्कूलों में चल रही टर्म प्रणाली को अब खत्म कर दिया है। टर्म प्रणाली को बंद करने की अधिसूचना शिक्षा विभाग ने जो है वो जा यहाँ पे जारी कर दी है और यहाँ पे जो एनुअली परीक्षाएँ होंगी उसकी अधिसूचना भी यहाँ पे जारी जो है वो हो गई है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट भी जो है वो आपका Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से संबंधित ही रहेगा। तो यहाँ पे जो है वो ये अपडेट स्टेट ओपन स्कूल जो है आपके एस ओ एस के उनसे संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे एस ओ एस की जो री अपेयर की परीक्षाएँ हैं वो पंद्रह जुलाई से जो है के बाद से जो है वो आयोजित की जाएंगी और इसके लिए जो है वो पहले अंतिम तिथि अट्ठाईस जून रखी थी इसके लिए अप्लाई करने की, लेकिन अब जो है वो इस डेट को यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया है। अब जो भी स्टेट ओपन स्कूल के स्टूडेंट हैं जिसमें आपके एट्थ, टेंथ और प्लस टू के जो भी स्टूडेंट हैं जिनको भी यहाँ पे री अपेयर आई थी वो अब अपने यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो री अपेयर के पंद्रह जुलाई तक जो है वो फिल कर सकते हैं। पहले डेट अट्ठाईस जून थी, लेकिन अब जो है वो इसको एक्सटेंड करके पंद्रह जुलाई जो है वो कर दिया गया है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका आईटीआई में एडमिशन से संबंधित रहने वाला है। तो आईटीआई में एडमिशन को काउंसलिंग 21 जुलाई से शेड्यूल जारी, दाखिले को 28 जून से 19 जुलाई तक करना होगा आवेदन। मैट्रिक में सत्तर फीसदी से ज़्यादा अंक लेने वालों को मिलेगा पहले राउंड में काउंसलिंग का मौका। 21 अगस्त को दूसरा राउंड की यहाँ पे काउंसलिंग जो है वो करवाई जाएगी।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट भी जो है वो आपका आईटीआई में एडमिशन से संबंधित ही रहने वाला है। तो प्रदेश के सतारह आईटीआई में इस सेशन से छः नए कोर्स होंगे शुरू। तो यहाँ पे सोलर इलेक्ट्रिक वाहनों के बढ़ते प्रचलन को देखते हुए शुरू किए गए कोर्स। तो सेशन 2023-24 में हिमाचल की सतारह विभिन्न आईटीआई में जो है वो इस साल से नए छः कोर्स जो है वो शुरू किए जाएंगे। कोर्स में प्रवेश लेने के लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आईटीआई में इस बार सोलर और इलेक्ट्रिक गाड़ियों के बढ़ते प्रचलन और मांग को देखते हुए इससे संबंधित ट्रेड जो है वो शुरू किए गए हैं। नए ट्रेडों में चौबीस चौबीस सीटें जो हैं वो भरी जाएंगी। प्रदेश के एक सौ उनचास सरकारी और 140 निजी आईटीआई में बुधवार से प्रवेश प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रवेश प्रक्रिया जुलाई तक चलेगी। मेरिट के मार्क्स के आधार पर जो है वो यहाँ पे ये काउंसलिंग करवाई जाएगी। सतारह आईटीआई में नए कोर्स यहाँ पे शुरू किए गए हैं और इसके लिए जो अप्लाई करने की प्रक्रिया वह है वो अट्ठाईस जून से उन्नीस जुलाई तक चलेगी। तो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट हैं, जो भी आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो यहाँ पे आईटीआई के फॉर्म जो वो फिल कर लें। यहाँ पे आईटीआई पिछले कल से जो है वो आईटीआई के फॉर्म फिल होने स्टार्ट हो गए हैं और ये फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट जो है वो 19 जुलाई यहाँ पे रखी गई है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित रहने वाला है। तो 25 ने, ने पास की फीटर की परीक्षा लोक सेवा आयोग ने जारी किया रिजल्ट। 11 सितंबर 2022 को हुई थी परीक्षा। तो पेपर लीक के बाद भंग हो चुके हैं हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग में फंसी भर्तियों के रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं। लोक सेवा आयोग ने हमीरपुर से आए भर्ती संबंधी रिकॉर्डों को देखने के बाद बुधवार को fitter post code nine seven six का रिजल्ट जो है वो घोषित कर दिया है। इस परीक्षा को हमीरपुर कर्मचारी चयन आयोग ने ग्यारह सितंबर 2022 को करवाया था, जिसमें जो है वो 94 कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे। इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 24 नवंबर 2022 को हुआ था। इन फीटरों के पदों को भरने के लिए 25 अभ्यर्थियों का चयन जो है वो किया गया है। रिजल्ट लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर जो है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल के कॉलेजेस जो हैं, जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के अंडर आते हैं और जो HPU के अंडर आते हैं, उनमें जो है वो कल से यहाँ पे एडमिशनों की जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगी। तो कॉलेजों में कल से खुल जाएंगे दाखिले के लिए ऑनलाइन पोर्टल। तो इसके लिए जो है वो तीस जून को यहाँ पे एडमिशनें जो है वो शुरू हो जाएंगी। तो जो भी यहाँ पे स्टूडेंट है जिन्होंने भी फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में एडमिशन लेनी है वो कल से जो है वो यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे HPU ने बी टेक कोर्सेज के लिए जो यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम लिया था उसका परिणाम जो है वो घोषित कर दिया है। और ये जो परिणाम है आप लोग जो है वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की न्यूज़ वाली वेबसाइट पर जाके भी जो है वो चेक कर सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी से संबंधित ही रहने वाला है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने B A M S one professional के लिए जो वार्षिक परीक्षाएं हैं उसका शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया है और उसके एग्जामिनेशन फॉर्म भी यहाँ पे जारी कर दी हैं। तो यहाँ पे बी ए एम एस की जो परीक्षाएं हैं वो यहाँ पे अगस्त महीने में जो है वो करवाई जाएंगी और इसके लिए जो लास्ट डेट है फिल करने की इन फॉर्म को वो बीस जुलाई यहाँ पे रखी गई है। तो जो भी यहाँ पे बी ए एम एस के स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे बीस जुलाई तक अपने एग्जामिनेशन फॉर्म यहाँ पे फिल कर लें और बाकी जो उनकी परीक्षाएं हैं वो अगस्त महीने में यहाँ पे शुरू होंगी।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एच पी पी जी के जो एंट्रेंस एग्जाम थे उससे संबंधित रहने वाला है और इसी के साथ जो यूजी के फाइनल ईयर का रिजल्ट है उससे संबंधित जो है वो रहने वाला है। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की पीजी की प्रवेश परीक्षाएं पूरी हो चुकी हैं। सेशन 2023-24 के लिए पीजी डिग्री डिप्लोमा कोर्सेज की प्रवेश प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। B A, B S C, B com, B B A, B C A की अंतिम वर्ष की परीक्षाओं का परिणाम आने के बाद ही जो है वो अब आगे काउंसलिंग यहाँ पे करवाई जाएगी। परिणाम आने के बाद ही विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा और मेरिट आधारित कोर्सों की काउंसलिंग का शेड्यूल जो है वो जारी कर पाएगा। और ये जो प्रवेश परीक्षाएं हुई थी यहाँ पे कंबाइंड प्रवेश परीक्षाएं हुई थी, यानी कि ये जो पीजी के लिए एंट्रेंस एग्जाम हुए थे ये सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी और HPU के लिए जो है वो हुए थे, जिसमें जो है वो करीब बीस हज़ार छात्र अपीयर हुए थे और अब इनको जो है वो अपने रिजल्ट का इंतजार है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के साथ मंडी विश्वविद्यालय में यूजी का परिणाम आने के बाद ही प्रवेश प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। विश्वविद्यालय ने अब तक एच पी यू मैट दो हज़ार तेईस, M A social work, M A यहाँ पे सोशोलॉजी, इसी के साथ ऐसे ही कुछ एक परीक्षाओं के जो रिजल्ट हैं वो जारी कर दिए हैं। अब यहाँ पे यूजी का परिणाम आने के बाद ही जो है वो यहाँ पे काउंसलिंग आयोजित करवाई जाएगी। अब एचपीयू ने बोला है कि जो तीस जून है, तीस जून तक यानी कि परसों तक, सॉरी कल तक जो है वो एच पी यू रिजल्ट तैयार कर लेगा और जुलाई के फर्स्ट वीक में जो है वो यूजी फाइनल ईयर के यहाँ पे रिजल्ट जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। और इसके रिगार्डिंग भी जो जैसे बीए, बीएससी और बीकॉम और शास्त्री या दूसरे जो भी यहाँ पे फाइनल ईयर के कोर्सेज हैं, जैसे बीसीए है आपका, बीबीए है, तो उनके रिजल्ट जो है वो जुलाई फर्स्ट वीक में यहाँ पे जारी हो जाएंगे, क्योंकि एमबीए के लिए वहाँ पे बीबीए कंप्लीट चाहिए तभी काउंसलिंग होगी, एमसीए के लिए बीसीए कंप्लीट चाहिए तभी काउंसलिंग होगी। तो जितने भी आपके फाइनल ईयर के बीए, बीएससी, बीकॉम, बीबीए, बीसीए साथ में शास्त्री, तो इन सभी के जो रिजल्ट हैं वो जुलाई फर्स्ट वीक में जो है वो जारी हो जाएंगी। अब सेकेंड ईयर के रिजल्ट के बारे में मुझसे कुछ एक स्टूडेंट पूछ रहे थे, उसकी भी बात कर ले तो सेकेंड ईयर के रिजल्ट जो है वो जुलाई लास्ट तक ही जारी होंगे और फर्स्ट ईयर के जो भी रिजल्ट हैं आपके वो अगस्त तक ही आपको देखने को जो है वो यहाँ पर मिलेंगे। बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी कोई और अपडेट आएगा मैं आपको जो है वो इन्फॉर्म कर दूंगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के जो बीएड के एग्जाम है उससे संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे एचपी ने जो बीएड के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म है वो जारी कर दिए हैं सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के, और यहाँ पे बताया गया है कि जो भी एग्जाम है वो जुलाई महीने में आयोजित किए जाएंगे। यानी कि HPU के जो बीएड के सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम हैं वो जुलाई पंद्रह के बाद यहाँ पे मतलब स्टार्ट हो सकते हैं। इसके रिगार्डिंग आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को या जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है वो देखने को मिल सकता है। बाकी जैसे ही एग्जामिनेशन शेड्यूल आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म भी कर दूंगा, और बाकी आप लोग यहाँ पे लगा के चलो कि जो भी आपके एग्जाम है वो पंद्रह जुलाई के बाद ही स्टार्ट होंगे। इसी के साथ अब अगर हम लोग सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के जो बीएड के एग्जाम हैं सेकंड सेमेस्टर के उनकी बात करें तो वो भी यहाँ पे जुलाई में स्टार्ट जो है वो हो जाएंगे लास्ट तक, क्योंकि आप लोगों को पता ही है जैसे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी है वो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन डे ही देती है और उसके बाद जैसे फोर फाइव सिक्स डे के बाद वो यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म जो भी है वो स्टार्ट कर देती है। तो यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के जो भी एग्जाम है वो जुलाई लास्ट या अगस्त फर्स्ट वीक में ही स्टार्ट जो है वो हो जाएंगे। और इसके रिगार्डिंग जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप लोगों को जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। जैसे ही यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आएगा तो मैं आपको जो है वो बाय वीडियो एक बार फिर से यहाँ पे इन्फॉर्म कर दूंगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी से संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने आपका यहाँ पे एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के लिए जो एडमिशन है उसका नोटिफिकेशन जारी करा है। तो यहाँ पे जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी है उन्होंने पीजी के लिए भी यहाँ पे बोला है कि जो भी एडमिशन हो रही है उनके Entrance Test यहाँ पे चले हुए हैं, यानी कि जो HPU PG के लिए एंट्रेंस एग्जाम करवा रहा है वो ही सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के लिए रहेंगे। तो जैसे ही यहाँ पे रिजल्ट आ जाएंगे उसके बाद यहाँ पे जो काउंसलिंग फॉर्म है वो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी निकालेगी और उसको फिल करने के बाद आप लोग जो है वो HPU के जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसके बेस पर यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी में अप्लाई जो है वो कर पाओगे। और लेकिन यहाँ पे जो एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के लिए यहाँ पे एडमिशन होनी है वो मेरिट बेस पे होनी है, यानी कि जैसे ही यहाँ पे BSc Final Year का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद जो है वो एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के लिए सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी जो है वो फॉर्म जारी कर देगी, क्योंकि यहाँ पे जो फाइनल में मार्क्स आएंगे आप लोगों को जो बीएससी के कंप्लीट मार्क्स होंगे उसी के बेस पे एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में एडमिशन होगी। तो रिजल्ट के बाद जो है वो इसके रिगार्डिंग भी आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, आपका कोई डाउट है, आपकी कोई क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे ही आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट या क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पे मुझे पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट या क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों ये तुम्हारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।